ऑलवेज वेलकम साथियों, Digital class Hamesha aapke sath. दोस्तों जो भी कंटेंट अब तक आपको पढ़ाया गया है और आगे इस वीडियो में पढ़ाया जाने वाला है वो कंटेंट आप डाउनलोड कर सकते हैं, फोटोकॉपी करा सकते हैं और आप चाहें तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर कर भी अपने कंपटीशन लेवल को और बढ़ा सकते हैं, डाउट क्लियर कर कर, एक दूसरे से बात कर कर। यदि आपको कंपटीशन से रिलेटेड कोई डाउट मिलता है दोस्तों तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको कोई लिंक या पॉइंट मिलेगा दोस्तों, जिससे आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी आपके सवालों का जवाब दिया जाए। आप चाहें तो हमारी रेटिंग के लिए हमें गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं दोस्तों। जो दोस्त इस कंटेंट के लिए हमें फ़ीस देना चाहते हैं दोस्तों, फ़ीस देने में समर्थ हैं, वो इस नंबर पर पेमेंट कर सकते हैं एट यूपीआई लगाकर या एट पेटीएम लगाकर। जो दोस्त फीस देने में समर्थ नहीं है वो हमें लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर कर भी अपने दोस्तों पर चैनल सब्सक्राइब करा कर भी सपोर्ट कर सकते हैं दोस्तों। आपका सपोर्ट बहुत मैटर करता है, क्योंकि किसी भी यूट्यूब चैनल ग्रोथ के लिए आपका सपोर्ट बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में, जानते हैं shear stress in circular cross section of a beam. Search on YouTube digital class. आप हमें यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं दोस्तों, या ये उनके लिए जो सिर्फ नोट्स मिले हैं उनको, उन्हें पता नहीं है कि इन सभी नोट्सों का वीडियो का एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेनेशन भी है। वीडियो एक्सप्लेनेशन के साथ जो पढ़ेंगे उन्हें बहुत हेल्प होगी दोस्तों, इसलिए इसको डाल दिया है हमने की point search on YouTube digital class. यदि आप सर्च करेंगे, जिनके पास नोट्स हैं तो उनको भी ये वीडियो मिल जाएगी और यूट्यूब चैनल मिल जाएगा, तो उनकी बहुत हेल्प होगी इन्हें समझने में। चलिए अब शुरुआत करते हैं। ये दोस्तों circular cross section है किसी बीम का, इस पर हम shear stress काउंट कर रहे हैं दोस्तों। इसका डायग्राम भी बनाया जाता है, shear stress का डायग्राम दोस्तों इस प्रकार आप देख सकते हैं। राइट हैंड साइड में जो डायग्राम बना हुआ है, कहाँ मैक्सिमम है, जहाँ shear stress मैक्सिमम होता है दोस्तों वहाँ पर ये एक तरह से कर्व घुमाव खाता है दोस्तों। मैक्सिमम आप देख सकते हैं न्यूट्रल एक्सिस पर हमें shear stress मैक्सिमम मिल रहा है दोस्तों। ये पैराबोलिक कर्व है। इस प्रकार हमें जो स्ट्रेस मिलता है, हम कैलकुलेशन करेंगे दोस्तों, सवाल करेंगे तो हमें पता मिलेगा, ये वैल्यू मिलेगी। तो इस प्रकार हमें कर्व बनाने होते हैं दोस्तों। या फिर कुछ सवाल ऐसे आते हैं जहां सिर्फ आप देख कर बता सकते हैं इस क्रॉस सेक्शन का shear stress का कर्व किस प्रकार बनेगा दोस्तों। इसलिए ज़रूरी है इन कर्वों की डिटेल भी हम आपको अगली वीडियो, आने वाली वीडियो में फुल बताएंगे। आप चलिए दोस्तों पहले जान लेते हैं इस circular cross section के बारे में। इसके लिए दोस्तों ये 101 पेज पे आ गए हम। इसके लिए दोस्तों टाउ मैक्सिमम, जैसा कि हम जानते हैं टाउ मैक्सिमम का फार्मूला एस शेयर फोर्स, ये ब्रैकेट में ए और वाई बार है दोस्तों, ये गुना में है बटे आई बी। ये फार्मूला हम पिछली वीडियो में ड्राइव कर चुके हैं दोस्तों, आप जानते हैं ये shear stress का फार्मूला है टाउ मैक्सिमम के लिए। हम अब दोस्तों यहाँ हम देख सकते हैं हमने वाई इसमें जीरो रख दिया है, क्योंकि हम जानते हैं न्यूट्रल एक्सिस पे वाई बराबर जीरो हो जाता है, क्योंकि हमें shear stress चाहिए दोस्तों। shear stress parallel parallel होता है एरिया के, जितना मैक्सिमम एरिया होगा उतना ही हमें shear stress मिलेगा। अतः हम y बराबर जीरो मान रहे हैं, या फिर पहले ही हमने मैक्सिमम shear stress इसलिए लिख दिया है। तो shear force बड़े ब्रैकेट में एक बटे दो पाई आर स्क्वायर, क्योंकि दोस्तों हम क्रॉस सेक्शन है दोस्तों एक्स एक्स, जैसा आप देख सकते हैं इससे उपली जो सतह है या फिर उपला एरिया है इस पर हम स्टडी कर रहे हैं दोस्तों, इसलिए इसका हाफ सर्कल का एरिया लगेगा एक बटे दो पाई आर स्क्वायर इंटू इसका वाई बार कितना होता है दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं पिछली वीडियो में बता चुके हैं फोर आर बटे थ्री पाई। यदि आपको पता नहीं है तो आप पिछली वीडियो जरूर चेक करें, बटे पाई आर फोर बट पाई बटे फोर आर फोर है दोस्तों। ये ये आई बार होता है किसी भी क्रॉस सेक्शन का, जो circular cross section है दोस्तों, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया पाई बटे चार आर फोर इसकी पावर है इंटू टू आर। ये दोस्तों बी क्या होता है, जो कि एक्स एक्स डिस्टेंस होती है, जो बेस होता है दोस्तों क्रॉस सेक्शन का, जहाँ से हम स्टडी करते हैं, जो निचली सतह होती है दोस्तों वो बी होता है। इसको एक्स एक्स एक्सिस से प्रदर्शित किया है, ये बी है, इसको डबल आर लिख देंगे हम दोस्तों, क्योंकि एक रेडियस होती है और ये फुल डिस्टेंस है एक्स एक्स, तो ये टू आर लिख दिया है। अब हम टाउ मैक्सिमम के लिए दोस्तों इस कैलकुलेशन को आगे सॉल्व करेंगे, तो हम दोस्तों ये एस बाहर रह जाता है, एक बट ये एक बटे दो पाई आर स्क्वायर। ये दोस्तों जो हल्की बारीक लाइनों से जो कटे हुए हैं शब्द, इनका मतलब है दोस्तों कैलकुलेशन से काटे गए शब्द हैं। जैसे दो से काटा है ये चार, दो बार कटेगा, आर काट दिया है ये दो, नीचे के दो दो चार हो गए हैं दोस्तों, दो गुना दो करके उपला चार काट दिया है, इस आर से उपला आर काट दिया, आर फोर में से ये दो आर काट दिए हैं। इस प्रकार एक कटी हुई कैलकुलेशन है, इनको आगे हम सॉल्व करते हैं, आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। तो हमें बचता है शेयर फोर्स बाहर रह जाता है चार बटे थ्री पाई आर स्क्वायर, ये हमें प्राप्त होता है। तो हमें दोस्तों tau maximum is equal to चार बटे तीन शेयर फोर्स बटे पाई आर स्क्वायर प्राप्त हुआ। अतः इसे हम लिख सकते हैं चार बटे तीन टाउ एवरेज के बराबर, क्योंकि चार बटे तीन जो होता है दोस्तों हमने पहले बताया था आपको, ये पाई आर स्क्वायर इसका एरिया है। शेयर फोर्स पिछली वीडियो में बताया था जैसे दोस्तों shear stress होता है फोर्स शेयर फोर्स बटे एरिया, तो ये पाई आर स्क्वायर इसका एरिया है। अतः हमें टाउ एवरेज के बराबर ये वैल्यू प्राप्त होती है। अतः हम टाउ मैक्सिमम बराबर चार बटे तीन शेयर फोर्स बटे पाई आर स्क्वायर या चार बटे तीन टाउ एवरेज लिख सकते हैं दोस्तों। अब हम इसे चार बटे तीन शेयर फोर्स बटे पाई आर स्क्वायर ऊपर दोस्तों शेयर फोर्स से कॉस स्क्वायर थीटा गुना हो रहा है, इसे हम जानने के लिए यदि हम दोस्तों अगली कैलकुलेशन करेंगे उसमें बताएँगे। यदि हम दोस्तों लेते हैं रेडियस या कोई एंगल पे लेते हैं दोस्तों, जो रेडियस होती है किसी एंगल पे काउंट कर रहे हैं, जो कि हमने डिस्टेंस वाई बार दे रखी है दोस्तों, यदि आप उसको चाहें तो थीटा से भी मेजर कर सकते हैं, क्योंकि एंगल बनेगा दोस्तों वो बेस है दोस्तों, उसका बी विड्थ वो चेंज होती रहती है। उस रिलेशन को प्रदर्शित करने के लिए हमने अगले वीडियो की तैयारी की है दोस्तों, आपके लिए फुल सॉल्यूशन उसमें देंगे। अभी आप जान लें यही रिलेशन रहता है दोस्तों। ट्रायंगुलर सेक्शन, ट्रायंगुलर सेक्शन के लिए दोस्तों आप देखेंगे ये ट्रायंगुलर सेक्शन है, इसमें आप देख सकते हैं इसमें इसका सेंट्रोइड होता है एच बाई थ्री हाइट पे होता है दोस्तों, और ऊपरी हाइट होती है टू एच बटे थ्री। अब आप देख सकते हैं दोस्तों इसका डायग्राम बनेगा जो शेयर स्ट्रेस हमें प्राप्त होता है टाउ मैक्सिमम इसके न्यूट्रल एक्सिस से ऊपर प्राप्त होता है दोस्तों। तो यहाँ कर ये कर्व खाता हुआ डायग्राम प्राप्त होता है हमें। एच बाई टू ये डिस्टेंस है दोस्तों इसकी, एच बाई टू पर टाउ मैक्सिमम प्राप्त होता है। इसे जानने के लिए दोस्तों हमने बताया आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करते रहते हैं और इसके कैलकुलेशन से हम पता कर सकते हैं टाउ मैक्सिमम बराबर तीन बटे दो बराबर टाउ एवरेज होता है, या टाउ न्यूट्रल एक्सिस पर आप लिख सकते हैं चार बटे तीन टाउ एवरेज। इस प्रकार दोस्तों ये रिलेशन होता है टाउ टाउ न्यूट्रल एक्सिस पर आप निकालेंगे चार बटे तीन टाउ एवरेज के बराबर, और टाउ मैक्सिमम आप निकालना चाहते हैं तीन बटे दो टाउ एवरेज के बराबर होता है दोस्तों। अब इस रिलेशन से हम इसमें टाउ मैक्सिमम में टाउ एवरेज का भाग दे देंगे तो हमें दोस्तों प्राप्त होता है नौ बटे आठ, ये रिलेशन मिलता है। टाउ मैक्सिमम हाइट से रिलेटेड है दोस्तों, बराबर tau neutral axis plus H by six. यहाँ दोस्तों ये टाउ मैक्सिमम की हाइट बताई गई है, न्यूट्रल एक्सिस से एच प्लस सिक्स डिस्टेंस पर है, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ जो न्यूट्रल एक्सिस है टाउ का, neutral axis H by three पे होता है, इससे एच बाई सिक्स डिस्टेंस ऊपर हमें टाउ मैक्सिमम मिलता है दोस्तों। कर्व यहाँ कर घूमता हुआ जाएगा और यहाँ मैक्सिमम प्राप्त होगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले थे दोस्तों जो आपको पता होने चाहिए किसी स्टैंडर्ड क्रॉस सेक्शन के, जैसा कि हमने आपको बताया इसमें circular बताया है, ट्रायंगल बताया है और पिछली वीडियो में हमने ड्राइव करके बताया दोस्तों। कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं जो हमने यहाँ आपको इसमें नोट करके बताए हैं। इस प्रकार दोस्तों हम circular सेक्शन के लिए और triangular सेक्शन के लिए टाउ मैक्सिमम ज्ञात कर सकते हैं, इनका रिलेशन ज्ञात कर सकते हैं दोस्तों। ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें दोस्तों, क्योंकि ये वीडियो शेयर करने से यूट्यूब हमें सपोर्ट करेगा, हमारी ये वीडियो अगली रिकमेंडेशन में चलाएगा, जिससे हमें भी सपोर्ट मिलेगा दोस्तों, क्योंकि आपका सपोर्ट बहुत मैटर करता है। आपके सपोर्ट के बिना किसी भी चैनल की ग्रोथ इम्पॉसिबल है दोस्तों। इसलिए हम चाहते हैं कि आप हमें लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर कर सपोर्ट करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।